हेलो दोस्तों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय श्री गणेश। दोस्तों आज 10 मई 2021 के जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते थे उन सभी का इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ आपको Telegram चैनल के लिंक पर मिल जाएगी, लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देता हूं। इसके अलावा दोस्तों इस वीडियो की पीडीएफ आपको Telegram चैनल पर जाके Netram प्रजापत सर्च करके और मेरा चैनल ज्वाइन कीजिए, वहां पर भी आपको वीडियो और सभी पीडीएफ उपलब्ध हो जाएंगी। दोस्तों वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त शानदार वीडियो है, प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। हर प्रश्न के साथ में दो से तीन प्रश्न अलग से देता हूं। करीब इस वीडियो में 20 से 30 प्रश्न बन जाते हैं जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं और आपकी परीक्षा की तैयारी में चार चांद लगाते हैं। बढ़ते हैं दोस्तों आज के मोटिवेशनल क्वेट की तरफ। देखिए आज का मोटिवेशनल क्वेट, कलाम जी जो भारत के राष्ट्रपति रहे उन्होंने कहा है, सपने वो नहीं हैं जो आप नींद में देखें, सपने वो हैं जो आपको नींद ही नहीं आने दे। दोस्तों जो हम सपने नींद में देखते हैं वो सब सपने नहीं होते, लेकिन जो सपने हमने सजो कर रखे हैं उनकी वजह से नींद नहीं आती है, वही सपने सच होते हैं कि मुझे ये बनना है, मुझे ये लक्ष्य हासिल करना है, और उनकी वजह से हम सो नहीं पाते हैं, अपनी तैयारी में जी जान लगा देते हैं, उन्हीं को सपने कहते हैं। तो दोस्तों आप भी अपने सपनों को सच करने के लिए दिन रात मेहनत कीजिए। बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्न की तरफ जो बहुत बेहतरीन ज़बरदस्त प्रश्न दोस्तों। ये देखिए पहला प्रश्न, क्लाइमेट एक्शन ट्रैकर विश्लेषण के अनुसार वर्ष 2100 तक वैश्विक तापमान में कितनी वृद्धि होगी? तो दोस्तों ये वृद्धि होगी 2.4 प्रतिशत, 2.4 प्रतिशत ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। दोस्तों ये वर्ष दो हज़ार, सॉरी दोस्तों वर्ष 2016 में एक जलवायु परिवर्तन पेरिस समझौता हुआ था और उसके तहत ये सहमति दर्ज रखी थी कि तापमान केवल 1.5 प्रतिशत, 1.5 डिग्री, 1.5 डिग्री बढ़ने का लक्ष्य रखा कि इससे ज़्यादा नहीं बढ़ना चाहिए। लेकिन दोस्तों ये 2100 तक 2.4 प्रतिशत बढ़ जाएगा, जो एक भयावह स्थिति होगी। ये एक चिंता का विषय है दोस्तों। आगे बढ़ें, प्रश्न नंबर दो, ये बहुत ही ज़बरदस्त प्रश्न है, आप इस पर मोस्ट लगाइए, बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए हाल ही में किस राज्य सरकार ने भरण पोषण के लिए स्पॉन्सरशिप योजना शुरू की है? तो दोस्तों ये शुरू की है मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश ने इस योजना को शुरू किया है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। कोविड नाइन्टीन योजना है क्या है दोस्तों? जो कोविड नाइन्टीन है, कोविड नाइन्टीन के तहत जिन बच्चों के माता-पिता कोविड नाइन्टीन के कारण जिनका निधन हो गया है, जो अनाथ रह गए हैं, उनके लिए ये एक योजना चलाई गई है। इसके लिए फिट फैसिलिटी सेंटर स्थापित किए जाएंगे। और ये फिट फैसिलिटी सेंटर क्या है दोस्तों? एक तरह के हॉस्टल हैं, हॉस्टल सुविधा है दोस्तों। और ये कहाँ से शुरू की है? ये शुरू की है दोस्तों मध्य प्रदेश के ग्वालियर, मध्य प्रदेश के ग्वालियर से ये शुरू की गई है। और इसको मध्य प्रदेश सरकार, जहाँ के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह, उन्होंने इस योजना को शुरू किया है। आगे बढ़ते हैं, कुछ प्रश्न देखिए इससे संबंधित। धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? तो दोस्तों ये नर्मदा नर्मदा नदी पर स्थित है धुआंधार जलप्रपात। किल कोरोना अभियान किस राज्य ने चलाया? तो दोस्तों ये भी मध्य प्रदेश मध्य प्रदेश सरकार ने चलाया। इसके अलावा बहुत सारी योजनाएं दोस्तों, एफ आई आर आपके द्वार, ये भी मध्य प्रदेश की योजना है। प्रश्न नंबर तीन देखते हैं, हाल ही में किस राज्य का राज्य में पर्वत धारा योजना आरंभ की गई है? किस राज्य में पर्वत धारा योजना आरंभ की गई है? तो दोस्तों ये पर्वत धारा योजना हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। इसका उद्देश्य क्या है दोस्तों? जल संरक्षण, जल संरक्षण इसका उद्देश्य है। इसमें दोस्तों जो भूमि का जल है, भू स्तर का जो जल है उसमें बढ़ोतरी करना, भूजल भू स्तर में बढ़ोतरी करना, ये इसका उद्देश्य है। जल संरक्षण इसके तहत दोस्तों जैसे बांध बनाना, तालाब बनाना, पौधरोपण, ये सभी इसमें किए जाएंगे और हिमाचल प्रदेश ने इसको शुरू किया है। नीचे कुछ प्रश्न देखिए दोस्तों, सौ प्रतिशत एलपीजी गैस कनेक्शन करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो दोस्तों ये हिमाचल प्रदेश है। हिमाचल प्रदेश सौ प्रतिशत एलपीजी गैस कनेक्शन करने वाला पहला राज्य बना था। नई शिक्षा नीति को लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है दोस्तों? ये भी हिमाचल प्रदेश है, ये भी हिमाचल प्रदेश है। दोस्तों अभी जो नई शिक्षा नीति 2020 की चल रही है उसको लागू करने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश था। इसके अलावा नीचे देखिए, शिपकला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों ये भी हिमाचल राज्य में, हिमाचल प्रदेश में स्थित है। इसके अलावा दोस्तों ई पंचायत पुरस्कार, ई पंचायत पुरस्कार 2020, ई पंचायत पुरस्कार 2020 भी हिमाचल प्रदेश को मिला है। और दोस्तों 2021 का जो ई पंचायत पुरस्कार था वो उत्तर प्रदेश को मिला है। कंफ्यूज नहीं होना है, 2020 का हिमाचल प्रदेश को और 2021 का मिला है दोस्तों उत्तर प्रदेश को। आगे बढ़ जाते हैं, प्रश्न नंबर चार देखिए, ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। हाल ही में बी आर ओ ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? और दोस्तों ये स्थापना दिवस मनाया है सात मई को, सात मई को हाल ही में ये स्थापना दिवस मनाया है बी आर ओ ने। बी आर ओ ने border road organisation, border road organisation सीमा सड़क संगठन ने हाल ही में इकसठवां, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है, इकसठवां स्थापना दिवस मनाया है और ये सात मई, सात मई को मनाया है। इसकी स्थापना की बात करें दोस्तों तो इसकी स्थापना सात मई, सात मई उन्नीस सौ इकसठ, नाइनटीन सिक्सटी वन को इसकी स्थापना हुई। इसका मुख्यालय जो दो-, है दोस्तों, इसका मुख्यालय दिल्ली में है, दिल्ली में इसका मुख्यालय है। और अध्यक्ष अभी हैं दोस्तों राजीव चौधरी, राजीव चौधरी इसका अध्यक्ष हैं बी आर ओ के, बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन। और दोस्तों ये क्या काम करता है दोस्तों, जो बॉर्डर है उस पर सड़क का निर्माण बी आर ओ द्वारा किया जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, सीमा पर सड़कों का निर्माण ये बी आर ओ करता है। आगे बढ़ते हैं, बी आर ओ किस मंत्रालय के अधीन आता है दोस्तों? ये कई बार ये प्रश्न आया हुआ है कि बी आर ओ जो है ये किस मंत्रालय के अधीन आता है। तो दोस्तों ये रक्षा मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय के अधीन आता है बी आर ओ। चंबा सुरंग किस राज्य में बनाई गई है? तो दोस्तों ये उत्तराखंड में, उत्तराखंड में ये बनाई गई है बी आर ओ द्वारा। इस पर जो चार धाम की यात्रा है वो यहीं से होकर चार धाम की यात्रा हुई होती है और बी आर ओ द्वारा बनाई गई है चंबा सुरंग। प्रश्न पाँच देखिए, हाल ही में विश्व रेड क्रॉस दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों हाल ही में विश्व जो रेड क्रॉस दिवस है आठ मई को, आठ मई को मनाया गया। और ऑप्शन तीन नंबर इसका सही है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। आठ मई को हाल ही में विश्व रेड क्रॉस दिवस मनाया गया। और दोस्तों क्यों मनाया जाता है? जो हेनरी ड्यूरेंट हैं, हेनरी ड्यूरेंट के जन्म दिवस के उपलक्ष्य में इसको मनाया जाता है। और दोस्तों हेनरी ड्यूरेंट को नाइनटीन जीरो वन, उन्नीस सौ एक में शांति के लिए नोबेल पुरस्कार मिला था। रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना की बात करें तो रेड क्रॉस जो सोसाइटी है उसकी स्थापना अठारह सौ तिरसठ में हुई और इसका जो मुख्यालय है वो जिनेवा में, जिनेवा में इसका मुख्यालय है। रेड क्रॉस सोसाइटी का मुख्यालय जिनेवा में है। इसके अलावा दोस्तों रेड क्रॉस सोसाइटी को अभी तक तीन बार, तीन बार नोबेल पुरस्कार मिल चुका है शांति का। कब कब मिला है दोस्तों? उन्नीस सौ सत्रह, उन्नीस सौ चौवालीस और उन्नीस सौ तिरसठ, ये तीन बार रेड क्रॉस सोसाइटी को नोबेल पुरस्कार मिल चुका है शांति का। रेड क्रॉस जो दिवस है उसका उद्देश्य क्या है दोस्तों? ये युद्ध महामारी के समय बिना भेदभाव के सहायता उपलब्ध कराना, ये इसका उद्देश्य है। और इस साल की जो थीम रही है दो हज़ार इक्कीस की जो थीम रही है वो रही है together we are unstoppable, together we are unstoppable, ये इसकी थीम रही है। और रेड क्रॉस का मुख्यालय, रेड क्रॉस की बात करें, रेड क्रॉस सोसाइटी दोस्तों इसका मुख्यालय आपको पता है जिनेवा में है और रेड क्रॉस का मुख्यालय है अमेरिका वाशिंगटन डीसी में। आगे बढ़ते हैं, कुछ प्रश्न देखिए।
भारत में रेड क्रॉस की स्थापना कब हुई? तो दोस्तों भारत में रेड क्रॉस की स्थापना 1920 में हुई। पहला रेड क्रॉस दिवस कब मनाया गया? तो दोस्तों पहला रेड क्रॉस दिवस आठ मई आठ मई 1948 को मनाया गया पहला रेड क्रॉस दिवस। अगला कुछ प्रश्न देखिए, विश्व एथलेटिक्स दिवस 2021 कब मनाया गया? तो दोस्तों ये 5 मई को मनाया जाता है, 5 मई को। इसके अलावा कुछ प्रश्न और देख लेते हैं दोस्तों इसी से। विश्व प्रवासी पक्षी दिवस, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस ये 8 मई को मनाया जाता है, रेड क्रॉस दिवस के दिन ही। इसके अलावा दोस्तों विश्व थैलेसीमिया दिवस भी 8 मई को मनाते हैं। तीनों दिवस ध्यान रखिए, रेड क्रॉस दिवस 8 मई को, विश्व प्रवासी पक्षी दिवस ये भी 8 मई को, और विश्व थैलेसीमिया दिवस ये भी 8 मई को मनाया जाता है। आगे प्रश्न नंबर 6, हाल ही में किस भारतीय को अर्ली ने पश्च ग्लोबल विजन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों ये सम्मानित किया है ऑप्शन सी गीता मित्तल। गीता मित्तल को हाल ही में अर्ली ने पच ग्लोबल विजन पुरस्कार से सम्मानित किया है। और दोस्तों ये है कौन है? तो दोस्तों ये पूर्व पूर्व मुख्य न्यायाधीश, पूर्व मुख्य न्यायाधीश थी दोस्तों। और किसकी थी? जम्मू एंड जम्मू एंड कश्मीर की ये पूर्व मुख्य न्यायाधीश थी। जम्मू एंड जो जम्मू एंड कश्मीर का जो उच्च न्यायालय है उसकी ये मुख्य न्यायाधीश थी। और इसको किसके द्वारा दिया गया है पुरस्कार? तो दोस्तों ये पुरस्कार इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ वुमेन जजेस द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है। दोबारा से सुनिए, इंटरनेशनल एसोसिएशन ऑफ वुमेन जजों द्वारा, जजेस द्वारा ये पुरस्कार दिया जाता है। मैक्सिको की जस्टिस मार्गरीटा लूना रामोस के साथ ये इनको पुरस्कार दिया है। दो लोगों को ये पुरस्कार मिला है। एक तो है दोस्तों गीता गोप मित्तल जो भारत की हैं, और दोस्तों दूसरी है मैक्सिको की, मैक्सिको की जो दूसरी हैं दोस्तों वो हैं मार्गरीटा लूना, मार्गरीटा लूना, इनके साथ ये पुरस्कार दिया गया है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इनको ये पुरस्कार क्यों दिया है गीता मित्तल को? गीता मित्तल को ये पुरस्कार इसलिए दिया है, उन्होंने हर इंसान के लिए समानता के अधिकार के बारे में जागरूकता बढ़ाने के प्रयास के लिए उनको ये सम्मानित किया गया है। अगर इस पुरस्कार की बात करें तो इसका गठन दो हज़ार, दो हज़ार सोलह में इसका गठन किया गया था। और ये पुरस्कार किनको दिया जाता है? तो दोस्तों ये जो सेवानिवृत्त महिलाएं, जज महिलाएं होती हैं या सेवा पर जो महिलाएं न्यायाधीश होती हैं उनके लिए ये पुरस्कार दिया जाता है। आगे बढ़ते हैं, कुछ प्रश्न देखिए, कुछ प्रश्न इससे संबंधित। हाल ही में किसे जापान का order of the rising sun सम्मान से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों ये सम्मानित किया है श्यामला, श्यामला, श्यामला गणेश ये जापानी शिक्षक हैं, इनको जापान का order of the rising sun सम्मान से सम्मानित किया गया है। 2020 का 2020 का गांधी शांति पुरस्कार किसे दिया गया? तो दोस्तों ये शेख मुजीबुर रहमान, शेख मुजीबुर रहमान बांग्लादेश के प्रथम राष्ट्रपति थे, बांग्लादेश के संस्थापक थे, उनको 2020 का गांधी शांति पुरस्कार दिया गया। नीचे देखिए बिहारी पुरस्कार 2020 किसे दिया गया? तो दोस्तों ये मोहन कृष्ण बोहरा को, मोहन कृष्ण बोहरा को ये पुरस्कार दिया गया था। आगे बढ़ते हैं, सात मई, सात नंबर दे दोस्तों ये प्रश्न है, सात मई 2021 को प्रसिद्ध कवि दार्शनिक रविन्द्रनाथ टैगोर की कौन सी जयंती मनाई गई? तो दोस्तों 160वीं जयंती मनाई गई है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। इनका जन्म सात मई, सात मई अठारह सौ इकसठ को, सात मई अठारह सौ इकसठ को कलकत्ता में इनका जन्म हुआ था दोस्तों, कलकत्ता में अठारह सौ इकसठ में इनका जन्म हुआ। और दोस्तों इनका जो बचपन का नाम रविंद्रनाथ ठाकुर था। ये एक नृत्यज्ञ, कवि, संगीतकार, कलाकार एवं आयुर्वेदिक शोधकर्ता। इनकी एक काव्य रचना थी दोस्तों गीतांजलि। गीतांजलि इनके लिए दोस्तों इनको पुरस्कार मिला था 1913 में, नोबेल पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में इनको मिला था। और गीतांजलि जो पुस्तक थी वो बंगाली भाषा में पहले लिखी गई, बाद में अंग्रेजी भाषा में इसका अनुवाद किया गया। आगे बढ़ें, महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि किसने दी? तो दोस्तों ये रविंद्रनाथ टैगोर ने, रविंद्रनाथ, रविंद्रनाथ ने ये उपाधि दी महात्मा को। रविंद्रनाथ को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार मिला? तो दोस्तों ये साहित्य के क्षेत्र में 1913 में गीतांजलि पुस्तक के लिए ये पुरस्कार मिला था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, हाल ही में पुदुचेरी संघ शासित प्रदेश के मुख्यमंत्री पद की शपथ किसने ली है? तो दोस्तों ये एन रंगास्वामी, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। एन रंगास्वामी ने हाल ही में चौथी बार, चौथी बार ये शपथ ली है। और दोस्तों यहाँ पर कुल जो सीट हैं, टोटल जो सीट हैं वो 30 सीट हैं, जिसमें गठबंधन की सरकार है, जैसे भाजपा, भाजपा प्लस दोस्तों all India NR Congress, all India NR Congress, इन इसको 16 सीट मिली है दोस्तों, 16 सीट, 10 प्लस 6 सीट मिली है और इसी की सरकार बनी है। एन रंगास्वामी यहाँ के मुख्यमंत्री बने हैं।
आगे बढ़ें, पुदुचेरी किस देश के अधीन था? तो दोस्तों ये फ्रांस के अधीन था, फ्रांस का उपनिवेश था। पुदुचेरी के राज्यपाल कौन हैं? तो दोस्तों तमिल साई सौंदरराजन ये पुदुचेरी के राज्यपाल हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आज जो हमारा आज का प्रश्न रहेगा जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। प्रश्न देखिए दोस्तों, निम्न में से किस देश ने कोरोना की सिंगल डोज वैक्सीन बनाने में कामयाबी हासिल की है? तो दोस्तों ये ऑप्शन आपके सामने है, नेपाल, पाकिस्तान, रूस और भारत। सही आंसर चुनना और कमेंट बॉक्स में लिखना है। कल के प्रश्न की बात कर लेते हैं जिसका जवाब काफ़ी लोगों ने सही दिया। प्रश्न देखिए दोस्तों, भारतीय सेना ने हाल ही में किस राज्य में पहला green solar energy harnessing plant शुरू किया है? तो दोस्तों सिक्किम, सिक्किम इसका सही आंसर है। दोस्तों मैं आशा करता हूं वीडियो आपको बस अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सभी के लिए धन्यवाद।